उत्तर प्रदेश के राज्य मंत्री धर्मवीर प्रजापति सहभोज कार्यक्रम में नहीं जुटी जनता की भीड़। बीजेपी सरकार में न्याय न मिलने से ग्रामीणों में दिखी आक्रोश। 2022 के विधानसभा जैसे जैसे नजदीक आ रहे हैं वैसे वैसे राजनीति तेजी के साथ बढ़ती जा रही है। 2022 के विधानसभा चुनावों में अपनी अपनी जीत दर्ज कराने के लिए सभी पार्टियां नए नए तरीके अपना रहे हैं। जनता को अनेक तरह की स्कीम से लुभाने में लगे हैं। सोमवार को उत्तर प्रदेश के राज्य मंत्री धर्मवीर प्रजापति ने मोज्जमपुर में सहभोज के माध्यम से जनसभा किया। वर्तमान बीजेपी विधायक और राज्य मंत्री के आने पर कितनी भीड़ जुटी है, बीजेपी इससे साफ अंदाजा लगा सकती है कि जनता इनसे कितनी खुश है। आपको बता दें कि कौशाम्बी जिले के मंझनपुर ब्लॉक क्षेत्र का मोज्जमपुर गांव है, जो सरकारी कर्मचारियों के भ्रष्टाचार के चंगुल में इस तरह फंसा है। मोज्जमपुर की जनता परेशान है। राज्य मंत्री अपनी सरकार की सभी उपलब्धियां इस तरह गिनाने में जुटी हैं और श्रम कार्ड बनवाने के लिए कहा। उसके बाद जिस तरह से लोग YouTube में लोग अपने अपने चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और बेल आइकन को दबाने के लिए कहते हैं, ठीक उसी तरह अंत में कहा जाता है कि 2022 में आप सभी लोग दोबारा कमल के फूल का बटन जरूर दबाना। जब media के माध्यम से राज्य मंत्री से गांव में हो रही समस्या के बारे में पूछा गया, तब राज्य मंत्री के जुबान लड़खड़ाने लगी और विधायक जी पर सारी बातों को टाल कर अपना पलड़ा झाड़ कर निकल लिए। इस मौके पर सदर विधायक लाल बहादुर अंगद कुशवाहा, ग्राम प्रधान पप्पू पासी, मान सिंह दिवाकर आदि लोग उपस्थित रहे। update media के लिए कौशाम्बी से अनीस अहमद की रिपोर्ट।